Camping तो बहाना है, हमको तो नेचर के पास रहना है। कोई कोई पूछते हैं, आप लोग को बोर नहीं लगता? हर वीकेंड निकल जाते हो कहीं ना कहीं, इतना छोटा स्पेस में खाना बनाते हो। अभी क्या बताऊं, रोज उठोगे वही चार दीवारी के अंदर खाना बनाओगे, वही TV, Netflix, Facebook, WhatsApp. <laughs> Hopefully answer मिल गया रहेगा। नमस्ते जी, कैसे हो आप लोग? जो पहली बार देख रहे हो उनके लिए मेरा नाम है श्रीकांत, मैं एक आईटी प्रोफेशनल हूँ और एक ट्रैवल ब्लॉगर भी। मैं बहुत सारा जगह घूमता रहता हूँ, Camping के लिए भी जाता रहता हूँ। मेरे पास एक Modified Maruti EECO है जो कि मैं Camping व्हीकल जैसा यूज़ करता हूँ। आज का ये ब्लॉग ट्रैवल ब्लॉग नहीं है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट ब्लॉग है। ये ब्लॉग में मैं बात करने वाला हूँ क्या-क्या Accessories मैं यूज़ करता हूँ, Camping Accessories, Tools, Gadgets, जो कि काफ़ी यूज़फुल है। Not only for this Camping vehicle, आपके पास कोई भी कार है SUV से, तो ये सारे चीज़ मुझे लगता है कि आपके पास होना चाहिए, क्योंकि, अ, Camping में हम जाते हैं बाहर तो बहुत सारा ऐसा चीज़ रहता है जैसे कि खाना बनाना या washroom यूज़ करना, वो सारे चीज़ इंपॉर्टेंट रहता है। और आप अगर किधर रिमोट लोकेशन पे हो तो ये सारे चीज़ इंपॉर्टेंट होता है। तो सोचा कि एक क्यों ना वीडियो बना ले, क्योंकि वैसे भी घर पे बैठे हैं, बाहर तो जा नहीं सकते, लॉकडाउन चल रहा है, तो इसलिए I am just making this video. तीन चीज़ है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम ऐसा Camping के लिए जाते हैं। एक तो सोना, सोने के लिए आप एक तो डोम टेंट यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आपको आपका SUV को थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके एक बेड आता है वो भी डाल सकते हो, और मेरे पास तो Camper Van है ही। सेकेंड चीज़ है खाना बनाना। आप रिमोट लोकेशन पे हो तो खाना तो खुद ही बनाओगे, तो आपके लिए वो सब चीज़ चाहिए जो, जो आप खुद खाना बना सके हो, तो वो एक चीज़ है। थर्ड चीज़ है वेरी इंपॉर्टेंट washroom. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है आपके पास अगर, अ, एल्डर लोग हो, अम, लाइक, अ, लेडीज़, किड्स, उन लोग के लिए ना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। वो भी मैं आज ये ब्लॉग के थ्रू दिखाऊंगा कि कैसा आप यूज़ कर सकते हो इसको। तो चलिए शुरू करते हैं एक के बाद एक। पहला चीज़, खाना बनाने के लिए आपने ऑलरेडी देखा रहेगा मेरे पास एक Camping स्टोव है जो कि बड़ा वाला है, ये वाला, ठीक है। लेकिन ये वाला में और एक प्रॉब्लम है, अ, इसमें कैनिस्टर्स, राइट, छोटा-छोटा गैस कैनिस्टर आता है, ये हंस का और ऐसा बहुत सारा प्र-, कंपनी से जो कि ये प्र-, डेवलप करते हैं।
तो ये थोड़ा कॉस्टली हो जाता है, इसका प्राइस वन एटी रुपीज़ आता है। तो आप अगर ग्रुप में हो और कुक करना चाहते हो तो ये थोड़ा कॉस्टली ऑप्शन है, क्योंकि 90 मिनट से ज़्यादा चलता नहीं है। लेकिन इसका खासियत ये है कि इसके साथ और एक चीज़ आता है, ऐसा टूल मैं दिखाता हूँ आपको, ये चीज़। तो ये चीज़ क्या होगा, आप नॉर्मल गैस सिलेंडर से भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास एक फाइव फाइव लीटर वाला सिलेंडर भी है, तो उसको मैं कनेक्ट करके इसके साथ ये यूज़ कर सकता हूँ। मतलब ये, वो जो सिलेंडर है ना, ये गैस सिलेंडर जैसा काम करेगा और ये स्टोव, तो वो कॉस्ट इफेक्टिव ऑप्शन है, आप अगर चाहते हो तो यूज़ कर सकते हो। ये एक है। दूसरा वाला आप देखा रहेगा, आप अगर रेगुलर व्यूअर हो तो मैं गोवा वाला जो ट्रिप में ना, एक ट्रैकिंग ट्रिप में यूज़ किया था, ये छोटा वाला। ये छोटा वाला भी काफ़ी मस्त है, इसमें भी आप सेम गैस कैनिस्टर यूज़ कर सकते हो। ये बेसिकली इधर ना, ये जो नॉब है इधर कनेक्ट हो जाता है। कनेक्ट होने के बाद ये ऐसा अनफोल्ड करके ये करके इसका स्टैंड भी है, ये देखो। तो ये एक मस्त सा कुकिंग प्लेटफॉर्म बन जाता है, आप इसमें कुक कर सकते हो। ये बेसिकली क्यों यूज़ होता है, जैसे कि हम ट्रैक के लिए गए, राइट, थोड़ा दूर चल के जाना है, नदी के पास हमको कुक करना है, बीच के पास ऐसा कुक करना है, थोड़ा हाइक करना है, तो ऐसा केस में ये कंफर्टेबल है, आ, ये मस्त रहता है। तो ये मैं कैरी करता हूँ हमेशा। तो खाना बनाने का तो हो गया, और बेड के बारे में तो बात कर चुका हूँ, आपको दिखा भी दूंगा हम कैसा यूज़ करते हैं उसको। जैसे चार प्लेट है मेरा, वो प्लेट क्या करता हूँ, दोनों जो प्लेटफॉर्म है प्लाईवुड में बना है उसमें कनेक्ट करता हूँ, तो वो पूरा बेड बन जाता है। आपने आपने तो दिखाया रहेगा, नहीं तो लिंक आएगा, उसको क्लिक करके पूरा मेरा camper Van का फिर से देख सकते हो अगर चाहिए तो। थर्ड चीज़ है washroom, तो उसके बारे में बात करता हूँ, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। washroom के लिए एक Portable Tent आता है जो कि पॉपअप टेंट है। दो मिनट भी नहीं लगता है, ये पूरा खुल जाएगा छाते की तरह, और पूरा एक कंफर्टेबल स्पेशियस एक प्राइवेट स्पेस आपको मिल जाएगा। आप मतलब नहाने के लिए या एज ए रेस्ट रूम आप यूज़ कर सकते हो। बेसिकली लोग उसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं करते हैं, लेकिन आप मैं ऐसा एक टूल दिखाऊंगा जो कि काफ़ी अच्छा रहता है। छोटा सा स्पेस, छोटा सा स्पेस में आ जाएगा आपका कार का जो ये है बूट स्पेस है उसके अंदर आ सकता है, फोल्डेबल है पूरा। तो इसको कैसा कर, करोगे कि पूरा ये ओपन होता है। ओपन होने के बाद इसके साथ एक पॉट आता है, वो पॉट को आप क्या कर सकते हो, इसको हम आप कवर कर सकते हो एक पॉलीथिन में, जो कि यूज एंड थ्रो पॉलीथिन आता है, डिस्पोजेबल रहता है वो, और you do your job in that, just pack it. Then उसके बाद आप एक गड्ढा खोल सकते हो, जो कि एक टूल आता है गड्ढा खोलने के लिए, और यू यू डंप इट. तो ऐसा not only here but western countries में बहुत सारा वीडियो मैंने देखा, वो लोग भी ऐसा करते हैं, क्योंकि सब लोग के पास Camper Van में वो Toilet का सेटअप होता नहीं है, और ऐसा कॉम्पैक्ट गाड़ी जैसा मेरे पास है उसमें तो ऑब्वियसली वो थोड़ा प्रॉब्लम होगा, तो मैं ये यूज़ करता हूँ और काफ़ी बेहतर है ये Emergency केस में। और आप अगर रख सकते हो तो भी काफ़ी बेहतर, अगर लॉन्ग जर्नी में हो, आपके आपके साथ लेडीज़, किड्स और एल्डर्स ट्रैवल करते हैं, तो ये वाला काफ़ी मतलब यूज़फुल है। Another cool accessories is this folding table and this folding chair. Pretty convenient. किधर भी हम आउटडोर में रहते हैं तो खाना खाने के लिए या ऐसे ही बैठने के लिए, राइट, काफ़ी अच्छा लगता है ये वाला चीज़। तो ये फोल्डेबल है, राइट। ऐसा एक्चुअली दो तीन चेयर्स है मेरे पास और ये फोल्डिंग टेबल है। काफ़ी सारा वीडियो में आप लोगों ने देखा रहेगा, आ, हम जब आउटडोर में रहते हैं, हम इधर तो एक खाना बना सकते हैं इसके ऊपर, नहीं तो इधर बैठ के खा भी सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा चीज़ है और इतना ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेता है, क्योंकि मेरा Camper Van स्पेशियस है पीछे और हम लोग मोस्टली आगे ही बैठ के ट्रैवल करते हैं। तो पीछे ये ये तो स्टोरेज बॉक्स के अंदर आता नहीं है, लेकिन मैं बाहर ऐसे ही स्टोरेज बॉक्स के ऊपर रखता हूँ ये वाला टेबल एंड जो Toilet है ना, वो वाला चीज़। अभी लास्ट चीज़ के बारे में मैं बात करूँगा जो कि रिक्वायरमेंट रहता है पावर का। जब हम रिमोट लोकेशन पे रहते हैं और कोई दुकान वुकान नहीं है, कोई होटल नहीं, होम स्टे नहीं है, तो हमको अगर हमारा गैजेट चार्ज करता चार्ज करना रहेगा, राइट, उसके लिए मेरे पास एक मस्त ऑप्शन है। आपका आपका गाड़ी का सिगरेट लाइटर जो है उसमें तो ऑब्वियसली आप यूज़ कर सकते हो, जो कि 12 वोल्ट का ये आता है, यूएसबी वाला चार्जर्स आता रहता है। लेकिन मेरे पास ये है, मैंने ये लिया रिसेंटली और काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है। बहुत सारा कंपनीज का आता है, मुझे लगा ये वाला ठीक ही है based on reviews and all. ये वाला, ये क्या है, एक पावर इन्वर्टर है 200 वाट का, जो कि कार का जो बैटरी है, राइट, उसको कन्वर्ट कर देता है 200 वोल्ट, 230 वोल्ट का जितना भी अप्लायंसेस है आप यूज़ कर सकते हो। सारे अप्लायंस नहीं काम करेंगे, जैसे कि फ़ैन हो गया, राइट, मोटर जिसमें जो बेसिकली यूज़ होता है वो वाला आप यूज़ मत करना, क्योंकि ये ख़राब हो जाएगा और बैटरी भी प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन आप लैपटॉप चार्ज कर सकते हो जिसमें आपको थ्री पिन लगता है, राइट, थ्री पिन सॉकेट लगता है जो भी अप्लायंसेस में, तो वो सारे चीज़ आप यूज़ कर सकते हो उसके थ्रू। ऑब्वियसली कार अगर बंद है तो ज़्यादा टाइम नहीं चलेगा, मैक्सिमम थर्टी मिनट्स। उसके बाद भी आपको चाहिए तो आपको गाड़ी ऑन करना पड़ेगा। गाड़ी ऑन के कंडीशन में आप ये यूज़ कर सकते हो। काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आया था। आप बहुत सारा कंपनीज का दूसरा भी आता है तो आप वो चेक कर सकते हो, अमेजन से लिया था।
और थोड़ा बहुत चीज़ जैसे कि हो गया ये फ़ैन, Camping करें, वैसे भी बेंगलोर का क्लाइमेट और बेंगलोर के आसपास हम जिधर भी जाते हैं उधर तो ज़रूरत नहीं पड़ता है। आ, थोड़ा सा विंडो में खोल के आ, एक मस्कीटो नेट है तो वो मैं यूज़ कर देता हूँ, ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता है। लेकिन अगर चाहिए तो ये वाला फ़ैन यूज़ कर सकते हो, ये अच्छा क्वालिटी वाला फ़ोन है, कुछ फ़ैन है। थाउजेंड रुपीज़ कुछ लिया था, जो कि यूएसबी पावर्ड है। आप यूएसबी अगेन ये जो प्रोडक्ट मैंने दिखाया राइट, इसमें चार यूएसबी पोर्ट भी है, तो एक तो आप ये यूज़ कर सकते हो, नहीं तो पावर बैंक के साथ यूज़ कर सकते हो। मस्त है, मतलब काफ़ी अच्छा एयर फ्लो है, ज़्यादा नॉइज़ भी नहीं है, ये बहुत अच्छा लगा मुझे। और ऑब्वियसली टॉर्च यार, टॉर्च तो चाहिए ही चाहिए Camping के लिए। तो मैं ये दोनों वाला, मतलब दोनों ऑप्शन है, जैसे कि एक तो ये वाला रहता है और ये वाला, ये पिजियन का है, बहुत बहुत दिन पहले लिया था, बहुत काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है। तो ये सब छोटा छोटा चीज़ बहुत यूज़फुल रहता है, आप ये खरीद सकते हो। तो ये ये सारे चीज़ राइट, ये सारे चीज़ मिला के आपको एक मतलब जो कुछ भी ज़रूरी रहता है हमारा Camping के लिए या लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के लिए, आ, ये सोचा कि आपको हेल्पफुल होगा इसलिए मैंने शेयर कर लिया। अभी तो किधर ना जा नहीं सकते, लेकिन मेरा प्लान है कि मैं एक दो दिन में किधर एक Camping trip के लिए जाऊं, सोलो अकेला जाऊंगा, क्योंकि मुझे वो भी एक एक्सपीरियंस लेना है यार, मतलब अकेला ट्रैवल भी एक चाहिए। आ, क्योंकि जब हम अकेले रहते हैं राइट, हम खुद को समझ पाते हैं। बहुत सारा ऐसा सोच चलता रहता है कंटिन्यूसली जो कि हमको सम, समझना ज़रूरी रहता है। और नेचर के पास जाएंगे, कोई लेक फेक देखेंगे, पहाड़ लेक के आसपास Camping करेंगे और आपको दिखाऊंगा मैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो कोई भी लोग, कोई भी व्यूअर्स अब पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना मत भूलना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं और एक नया ब्लॉग में, maybe next blog will be a camping one, so stay tuned, take care guys, see you in the next blog, bye bye.